देखिए अक्यल वारती कॉंग्रेस कमेटी की महासिचिप आध्रणी प्रिंका गांधी जी, उत्तर पर्देश कॉंग्रेस कमेटी के अध्यक्ष आध्रणी हमारे अजे कुमार लल्लू जी और उत्तर प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी मानेटी सेल के हमारे अध्यक्ष आलम साब ने यहां दो सदसिये कमेटी बना कर जो आउला लोक सभा के पूर उमीदबार है हमारे डाक्टर प्रफेसर अलाउदीन साहब जो पूर में प्रवक्ता भी रहें और हमारे एमलसी के उम गर्स कर रही है और कमेटी गठित की है क्योंकि किसी का इलाज करना बच्चों का इलाज करना इस देश में और कहीं भी जुर्म नहीं डाक्टर कफील ने अच्छे काम किये थे और उन पर इस तरीके से मैं कहना चाहता हूं सीधे हमरे उत्तर प्रदेश के मुखमंतरी योग अधितनाजी को कि अपनी जाती दुस्मनी एक तरह से डाक्टर कफील के साथ नभाई जा रही है उनके इसारे पर डाक्टर कफील को एनेस से लगाकर एक बार नहीं दो दो बार एनेस से लगाकर जेल से बाहर भी नहीं आते हैं डवल एनेस से लगाकर उनको जेल में रखा करना चाहिए ना कि अपनी जाती दुस्मनी अगर कोई कहना नहीं मांते कि गोरकपुर की गटना है गोरकपुर से सांसते और कहीं न कहीं उनसे डाक्टर कफील से बेदबाव रखते थे इसी की संदर में लेकर और सिर्फ उनके नाम के आगे में सीधा आरोप लगा रहा हूं एक जाती बिसेस के लोगों को खास तोर से जिन पर कोई आरोप नहीं है गलत जूटे आरोप लगा के उनको जेल भेजने का काम किया जा रहा है मैं आज मुझे पीड़ा होती है क्या आपने देखा हूँ आजम खाकी में बात करूँगा बले ही समाजबादी पार्टी के लो और योगी अदितना जी कर रहा है इसकी हम घरी निंदा करते हैं और कॉंग्रेस पार्टी अब इसको बीड़ा उठा रही है किसी भी चाहिए वो किसी भी पार्टी का हो किसी भी धर्म का हो अगर किसी के खिलापन नहाए होगा आदरी प्रिंका गांदी जी और हमारे परद इसकी सरकार ततकाल कपील को रहा करना चाहिए डक्टर कफीन जी को इसी भी जो घटना कर टी तो भी वो होस्पड़ा वाली जो घटना थी आक्सीजन की कमी के कारण बहां के लोकल प्रिशासन से शासन को पहले ही लिखके दिया हुआ था कि यहाँ पर फानेंसली क्राइसिस बचारने के पूरी कोशिश की और अपने किसी मित्र के हॉस्पडल से सिलिंडर को बारो किया खुझ आके वो लेकर आए जाके और उन्होंने बच्चों की जान बचाने सारा काम के दस तारीक के बाद 11 वारा में बहुत प्रिशन सा हुई पूरे हिंदुस्तान के अंदर चर घिसमें उसे उनको किलीण चीट दी गई उसके बाद में फिर यह चलता रहा उनकी बीच में एक बार उनके भाईक पर अटेक किया इसमें उनकी जान बच गई उसके बाद में फिर यह NPR, NCR यह जो घटना जी शुरू हुई तो इसमें आलीकर युनिवस्ट्री में डक्ट पिर आठ दिन के अंदर वहाँ के डिश्ट्री कोड ने उनको जमाना दे दी ओ, जमाना देने के बाद उनको कोड से निकलने के बजाए, दूसरे केसे में लगा के फिर उनको जो है नहीं निकलने दिया, उसके बाद फिर उन पर NSA की कारवाई की गई, मैं उत्तरप्रदे सरका को कें सरकाओं को देना होगा, डाक्टर कफिल को ओनरिबल कोड ने पूरी तरह से सारे केस में उनको किलीन चीट दी, उसके बाद वुजद भी आप उनको उनकी रहाई नहीं कर रहे हैं, उनकी बीवी बच्चे बीच पे उनके बहुत सारी फानेंसिल करासिस हाई, उनको सै कर दो करो दो आजानों में आपने जो है, फरजी आडी लगा कर आपने जो है, वो किया था है, इसके लिए मैं आपको करते हैं, पूरी दुनिया की चीजों को आरप लगा कर उनको बंद कर दिया गया, लेकिन सचाई यह है, कि डाक्टर कफिल पूरी तरह से निर्दोश है, उनको मैं केंद्र राजी सरकार से मैं अपील करना चाहता हूँ कि डाक्टर कफिल साब अने से की धारप उन पर नहीं लगना चाहिए, एक डाक्टर है वो, वो अचों का इलाज कर रहे थे, उन पर अने से लेगेगी, इंद्रा जी नहीं रूल लाइन थी, लेकिन इसलिए अनुचित है, पूरी तरह से गलत है, कांग्रेस पाटी नहीं परिंका जी का, अजे कुमार ललु जी का, शाहनवाज आलंग साब का तहे दिल से शुक्रिया अधा करता हूँ कि, आज पूरे उत्र प्रदेश के अंदर प्रिस कांफिरेंस के माध्यम्त इस बात को उठाया है, और मैं यह उम्मीद करता हूँ, कि यह आवाज यही नहीं पूरे हिंदुस्तान में जाएगी, और डक्तर काफिल साहब निर्दोश है, उनको बिल्कुत तुरंद रिहा किया जाएगा, इनी बातों के साथ मैं अपनी बात करता हूँ, जय हिंद्ट